अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं और ये टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग है और इस टॉपिक का नाम है नोबेल प्राइज इन मेडिसिन्स या Nobel prize of human physiology 2023। दोनों का मतलब एक ही होता है, एक ही डिसिप्लिन में दिए जाते हैं। इन दोनों को कभी मेडिसिन्स कभी ह्यूमन फिजियोलॉजी का नोबेल प्राइज लिखते हैं, तो कभी कंफ्यूज मत होना, इसलिए जानकर मैंने दोनों चीज़ें लिख दी हैं। नोबेल प्राइज ऑफ फिजियोलॉजी या ह्यूमन मेडिसिन या मेडिसिन, ऐसे कुछ एक ही चीज़ है। और आपको बताऊं तो कोविड नाइन्टीन के केस में जो चीज़ पूरी दुनिया के लिए वरदान सिद्ध हुई थी, जिसका नाम है M R N A vaccines, actual में उसी स्टडी के लिए, उसी रिसर्च के लिए वैज्ञानिकों को नोबेल प्राइज़ दिया गया है। दिखाऊंगा M R N A vaccines क्या होते हैं, कैसे चीज़ें बनती हैं, वो सारी चीज़ें आपको लिए चलूँगा, रुकिएगा थोड़ा। नोबेल प्राइज़ मेडिसिन में अगर देखें तो जिन लोगों को नोबेल प्राइज़ दिया गया, पहले उन शख्स के बारे में जान लेते हैं, वो लोग कौन है, उनका नाम जान लेते हैं। फिलहाल UPSC में मैंने ये देखा है कि 2011 से लेकर आज तक जो नया पैटर्न UPSC के प्रीलिम्स का चल रहा है, उसमें कभी भी UPSC ने वैज्ञानिकों के नाम नहीं पूछे हैं। तो जो लोग रट रहे हैं उनको बता रहा हूं मैं, ठीक है। यही चीज़ होती है क्वेश्चन पेपर न देखने से आप कुछ भी पढ़ रहे होते हैं। और इसीलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ कि किताब जो है मार्केट में जो है साइंस एंड टेक की मैकग्रा हिल वाली, वो पढ़ लीजिए, कम से कम टॉपिक मत, क्वेश्चन सब्जेक्ट मत पढ़िए, क्वेश्चन पेपर ही ले लीजिए। किसी दोस्त से बोलिए, वो आपको फोटो करके भेज देगा, आपकी आंख खुल जाएगी कि इन चीज़ों को कभी क्यों नहीं समझा गया और कितना आसान है UPSC निकालना अगर हम इन विषय को ठीक से समझ लें। और साइंस टेक और इन्वायरमेंट दोनों ऐसा है जहाँ पर किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूशन में मुश्किल से दस दिन पंद्रह दिन में ये सिलेबस खत्म कर दिया जाता है। मुश्किल से पचास घंटे साठ घंटे के अंदर साइंस टेक खत्म कर दिया जाता है। और पूरी कोचिंग इंस्टीट्यूट साल भर आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकॉनमी, ज्योग्राफी ही पढ़ाती है, सोशल इशू ही पढ़ाती है। और जबकि साइंस एंड टेक एनवायरनमेंट में तीस से पैंतीस क्वेश्चन आते हैं जो मैं खुल कर बोलता हूँ, और ये तीस से पैंतीस क्वेश्चन ही जो कि होती है सबसे ज़्यादा कांस्टेंट होता है, सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है इन्हीं दो सब्जेक्ट्स में, क्योंकि इसके रिसोर्सेज भी अवेलेबल नहीं है। ओके, क्योंकि एनसीईआरटी आप देखो तो आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी की मिलती है, लेकिन कभी भी टेक्नोलॉजी की एनसीईआरटी नहीं आती। अगर साइंस से भी एनसीईआरटी आती है तो बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री की आती है, और UPSC फोकस करता है टेक्नोलॉजी। उसी तरह इन्वायरमेंट में भी देखिए तो कोई प्योर इन्वायरमेंट की एनसीईआरटी नहीं आती है, ठीक है। एनसीईआरटी में भी थोड़े बहुत दो चार चैप्टर हैं जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी के हैं, वो भी उस लेवल का UPSC देता ही नहीं है। इसलिए इन दो सब्जेक्ट्स में और लिमिटेड चीज़ें भी हैं, ठीक है। और साइंस एंड टेक में तो पहले कुछ भी नहीं था, मैंने थोड़ी कोशिश की भी है थोड़ी बेटर करने के लिए। इन्वायरमेंट में फिर भी कुछ चीज़ें हैं, लेकिन वो क्वेश्चन पेपर दिखाते नहीं है आपको। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ क्वेश्चन पेपर देखो, आंख खुल जाता है। और प्रीलिम्स में आप सबको बार बार मैंने बोला है कि प्रीलिम्स में कभी भी UPSC ने सिलेबस नहीं लिखा है। अगर आपने सिलेबस देखा होता तो आप समझ जाते उन्होंने सिर्फ इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, जनरल साइंस ऐसे कर करके विषयों के नाम लिखे हैं। तो यहाँ पे भी बहुत बड़ा लोचा होता है, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो जो सोर्सेज हैं बहुत ज़्यादा हैं और ये नहीं पता विद्यार्थियों को कौन सा क्या पढ़ें। दस टॉपर दस तरह की बातें करते हैं, पांच टीचर पांच तरह की बातें करते हैं। तो यहाँ सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन मैं मानता हूँ ये नए बच्चे उनके साथ ज़्यादा हो रहा होता है, जो अटैम्प्ट दे रहे होते हैं उनका दिमाग खुल रहा होता है कि क्या गलतियाँ कर रहे थे। अगर वो चीज़ें आपको शुरू में समझ में आ जाएँ तो आगे आपको दिक्कत नहीं होने वाली, शायद आपका पहले टाइम में ही चीज़ें निकल जाए। क्वेश्चन पेपर देखिएगा, इसलिए मैंने बोला कभी भी वैज्ञानिकों के नाम नहीं पूछे जाते।
कैटलिन कारिको और दूसरा है वीजमान। इन दोनों लोगों को NOBEL PRIZE दिया गया। किस लिए दिया गया भाई? जो मैसेंजर आरएनए है उसके जो बेस पेयर सीक्वेंसेस होते हैं, जो न्यूक्लियोसाइड बेस बेसेस होती हैं, आपको बताऊंगा ए जी सी यू करके जो बेसेस होते हैं, एमआरएनए का एक यूनिक सीक्वेंसेस होता है, उसको डेवलप करने के लिए जो जो विभिन्न तरह के वैक्सीन्स के निर्माण में आ, कारगर सिद्ध हो सकता है और कोविड नाइन्टीन में खासतौर से आपने सुना है। और देखिएगा एमआरएनए का काफ़ी यूज़ रहा है कोविड नाइन्टीन के केस में पैंडमिक को लेकर। उसके बाद इस चीज़ को NOBEL PRIZE भी दिया गया। फिलहाल ये एक चैलेंज है कि इन विट्रो तरीके से कैसे हम मैसेंजर आरएनए को बनाते हैं जो खास तौर से कोविड वायरस को किल करता है। अब इन विट्रो क्या होता है? इन विट्रो का मतलब होता है आर्टिफिशियल तरीके से। आर्टिफिशियल का मतलब जो लैब के अंदर जो मैसेंजर आरएनए बनाया जा रहा है उसके बारे में बात हो रही है। वैसे मैसेंजर आरएनए नेचुरली भी हमारे बॉडी के अंदर बनता है। आपको समझाता हूं मैं धीरे धीरे। सो नेचुरल आरएनए भी मैमल्स के सेल के अंदर बनते हैं, वो आपके सामने लिखा हुआ है। और केमिकल मॉडिफिकेशंस वगैरह भी हम लैब के अंदर मैसेंजर आरएनए के कर सकते हैं, ठीक है। बेस मॉडिफिकेशन जो मैसेंजर आरएनए का जो होता है वो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स को रिस्पॉन्स को कम कर देता है। इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्सेज वही होते हैं जब शरीर के अंदर कोई रिएक्शन शुरू हो जाता है, शरीर के अंदर रिपेयरिंग खत्म होने लगती है, शरीर के अंदर साइड इफेक्ट होना शुरू होता है, वो एक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ देखो, यहाँ आपको कुछ समझाने की कोशिश की गई है कर्टसी ऑफ NOBEL PRIZE, जो इमेजेस आपको दिख जाएंगे। ये अनमॉडिफाइड मैसेंजर आरएनए है जो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स लाते हैं, जिसकी मदद से आपके शरीर में डिफरेंट तरह की समस्या होती है। लेकिन जहीं पर कहीं पर हम इनका मॉडिफिकेशन कर देते हैं तो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स आने बंद हो जाते हैं। अब ये मॉडिफिकेशन किस लेवल पे करते हैं, क्या-क्या करते हैं, इसकी पूरी की पूरी मैकेनिज्म्स मैं आपको समझाता हूं कुछ पिक्चर के थ्रू। लेकिन उस पिक्चर पर जाने के पहले मुझे थोड़ा सा बैकग्राउंड समझाना होगा, क्योंकि मैंने आपको बार बार बोला है कि आप रवि सर की क्लास में हैं, आप Ravi Agrahari Sir की क्लास में हैं, यानी आपको कंसेप्ट्स पे ध्यान ज़्यादा देना है, ना कि फैक्ट्स पर, ठीक है। आइए अब देखिए, वैक्सीन जो बिफोर कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक्स था, वो वैक्सीन्स ऐसे होते थे जो किसी प्रोटीन या वेक्टर वाले हुआ करते थे, या पूरा वायरस ही एक तरह से ऐसा होता था जो जो लार्ज स्केल कल्चर करके बॉडी के अंदर मतलब डेवलप करके दिया जाता है। लेकिन हाँ, कोविड नाइन्टीन के बाद, मतलब जब बीमारी आ गई उसके बाद जो वैक्सीन्स बने उसमें आता है मैसेंजर आरएनए वैक्सीन का नाम, जो कि बड़ा पॉपुलर होता है। मुझे नहीं बताना आपको पीछे चलकर कि पहले कौन-कौन से वैक्सीन्स बनाने के तरीके थे, ठीक है। जबकि UPSC ने अभी पूछा है कि वैक्सीन्स के कौन-कौन से तरीके हैं, क्योंकि जब कोविड, कोविड, कोविड की बीमारी जब हुई थी तो वहां पर मेंस में 2022 में क्वेश्चन UPSC ने पूछा था कि कौन-कौन से तरीके हैं जो वैक्सीन बनाने के लिए यूज में लाए गए हैं कोविड के लिए, ठीक है। तो वहां पर आपको कुछ रिकॉम्बिनेंट वाले तरीके थे जो एडिनो वायरस का यूज़ किया गया। आ, दो तरीके थे। एक तो आपको देखो, एक तो इंडिया में जो वैक्सीन्स लगाई गई उसी के उसी के रिस्पेक्ट में UPSC ने मेंस में क्वेश्चन पूछा है, और इंडिया में तीन ही वैक्सीन हैं जो लगे थे, आपको पता होगा। एक तो कोवैक्सीन, एक कोविशील्ड और तीसरा बच्चा जो कि स्पुतनिक है जो रशिया से लिया गया था। तो तीन के बारे में आप बता दो, मतलब मैं आपके मेंस के बारे में बात कर रहा हूँ, 2022 के मेंस की बात कर रहा हूँ, कौन कौन से तरीके थे। और एक उसमें से मैसेंजर आरएनए वैक्सीन था, ठीक है, उनमें से एक कौन सा वैक्सीन था, उनमें से एक वैक्सीन जो था वो मैसेंजर आरएनए का वैक्सीन था। अब जरा समझना, ठीक है, इधर देखो इन चीज़ों को, ठीक है, मैसेंजर आरएनए वैक्सीन में बनता कैसे है, इसकी पूरी की पूरी कहानी आपको समझाता हूँ, लेकिन उसके पहले थोड़ा सा आपको मैं बैकग्राउंड पर लिए चलूंगा। ये पूरा मैसेंजर आरएनए वैक्सीन का कंसेप्ट है और आसानी से आप समझ सकते हैं, लेकिन पहले बेसिक देखो, थोड़ा सा बेसिक समझो, फिर आपको समझाता हूं कि मैसेंजर आरएनए वैक्सीन क्या है। देखो बच्चा, ऐसा होता है कि हम सब डीएनए, हम सब जब बनते हैं तो हमारे शरीर के अंदर क्रोमोसोम्स आते हैं जो मम्मा पापा से आते हैं। ये सबको पता है क्या होता है, क्रोमोसोम्स होते हैं जो मम्मा और पापा से आते हैं। इन्हीं क्रोमोसोम्स के अंदर क्या होते हैं, डीएनए होते हैं। आपको पता है तेईस क्रोमोसोम हमारे फादर से आते हैं और तेईस क्रोमोसोम हम सबको हमारी मम्मा से मिलते हैं। Everybody know it very well, ठीक है। और इस तरह जाके कुल छियालीस क्रोमोसोम होता है और छियालीस क्रोमोसोम में कुल छियालीस डीएनए होता है। इसका कंसेप्ट मैं आपको पीछे बता चुका हूँ क्योंकि एक क्रोमोसोम में एक डीएनए होता है। बायोटेक वाला लेक्चर अगर आपने सुना होगा तो आपको क्लियर हो रहा होगा। पता बच्चा, यही डीएनए धीरे धीरे डेवलप हो रहा होता है। मतलब हम जब अपनी मम्मा की बॉडी के अंदर डेवलप हो रहे होते हैं तो जाइगोट यानी एक सेल जो बनता है, ये मान लो ये जाइगोट ही है, और एक जाइगोट के अंदर कुल कितने डीएनए होते हैं वो आपको समझ में आ गया, कुल मिलाकर 46 डीएनए होते हैं। ये डीएनए रेप्लिकेट करते हैं और नंबर ऑफ डीएनए बढ़ाते हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेप्लिकेशंस। क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को हम कहते हैं बच्चा रेप्लिकेशन, गॉट इट। इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेप्लिकेशन। फिर यही जो डीएनए होता है, यही जो डीएनए होता है आगे चलकर आरएनए बनाता है। और इस प्रोसेस को, अच्छा आरएनए, आरएनए बनाता है, इस प्रोसेस को एक्चुअल में हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। तो what we are calling them, इनको हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शंस। फिर यही आरएनए आगे चलकर बहुत सारे डिफरेंट तरह के आरएनए बनाते हैं, राइबोसोमल आरएनए, मैसेंजर आरएनए और ट्रांसफर आरएनए, ठीक है। इस प्रोसेस को हम एक्चुअल में पोस्ट ट्रांसक्रिप्शंस कहते हैं, है ना। ये आरएनए जो इस तरह के आरएनए, इस प्रोसेस को हम कहते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन। आरएनए के बाद जो चीज होती है उसको हम कहते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शंस। अब क्या होता है जानते हो, यही मैसेंजर आरएनए जो है, स्पेशली जो मैसेंजर आरएनए है, ये जाता है और प्रोटीन बनाता है। समझना, यही जाता है और प्रोटीन बनाता है, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसलेशन। क्या बोलते हैं? ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन। और आपको पता है जब हम तीन किलोग्राम के बच्चे बनकर मम्मा की बॉडी के बाहर आते हैं, वो तीन किलोग्राम का एक प्रोटीन ही होता है जो शरीर से बाहर निकलता है। और आप सबको पता है हम सबको अपनी मम्मा की बॉडी मिलती है, चाहे एज अ बॉय बॉर्न होते हैं, एज अ गर्ल बॉर्न होते हैं। सोचो, इमेजिन करो कितना इमोशनल सा होता है ना, मम्मा का बॉडी का तीन के जी निकल कर बाहर निकल आता है, वो हम होते हैं, हमारे भाई बहन होते हैं। कितनी इंटरेस्टिंग है, यानी हम सबको हमारा शरीर जो मिलता है वो हमारी मम्मा से मिलता है, है ना। कभी सोचना। अब जरा समझना, जो मैसेंजर आरएनए जो प्रोटीन बनाता है उसमें राइबोसोमल और ट्रांसफर आरएनए हेल्प करते हैं।
ट्रांसलेशन में। लेकिन प्रोटीन एक्चुअल में मैसेंजर आरएनए ही बनाता है, उसकी हेल्प करता है राइबोसोमल ट्रांसफर आरएनए में। अब अगर हम अगर एमआरएनए वैक्सीन की बात कर रहे हैं तो इसी एमआरएनए की तो बात कर रहे हैं ना बच्चा। अब यही मैसेंजर आरएनए प्रोटीन बनाता है। अब जैसे अगर मैं आपसे एक बात करूं, मान लो वायरस है, आपने कोविड वायरस के बारे में सुना होगा। कोविड वायरस, मान लो ये कोविड वायरस है, कोविड वायरस में आरएनए होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, और आपने सुना होगा उसके बाहर एक स्पाइक प्रोटीन होता है। क्या होता है? उसके बाहर एक स्पाइक प्रोटीन होता है ना। ये क्या होता है? स्पाइक प्रोटीन होता है। इसका सीधा मतलब है कि अगर, अगर कोविड वायरस के शरीर में स्पाइक प्रोटीन अगर बनता है, इसका मतलब इसके अंदर कुछ ऐसा आरएनए है जो इसके शरीर के अंदर इस तरह का प्रोटीन बनाता है। और यही स्पाइक प्रोटीन के द्वारा यही वायरस जो होता है हमारे शरीर पे आता है। ये हमारा शरीर है और हमारे शरीर पे होता है एस टू रिसेप्टर। इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, एस टू रिसेप्टर है ना, एस टू रिसेप्टर पाया जाता है। इसी एस टू रिसेप्टर पर जाके देखना, UPSC ने 2022 में प्रीलिम्स में एस टू रिसेप्टर पे क्वेश्चन पूछा है, इक्कीस बाईस में। और इसी रिसेप्टर्स पे जाकर स्पाइक प्रोटीन जाके यहाँ पे अटैच हो जाता है ना, ऐसे कुछ अटैच हो, अटैच हो जाता है बच्चा, है ना। देखो है ना, ये वायरस का जो होता है ये स्पाइक प्रोटीन जाके अटैच हो जाता है, ये अटैच हो जाता है, अटैच हो जाता है, या फिर उसके बाद वो एंटर करता है। अब एक बात बताओ, ये स्पाइक प्रोटीन भी जो वायरस बनाता है वो वायरस के अंदर उसका अपना आरएनए होता है जो बनाता है, ठीक है। अब अगर एक बात बताओ, समझो जरा, अब एक बात बताओ, है ना, ये बैकग्राउंड मैंने समझा है। अभी एक चीज और आपको बताता हूं, एक टर्म आता है इसे कहते हैं एंटीजन और दूसरा टर्म होता है इसे हम कहते हैं एंटीबॉडी। तो एक शब्द होता है जिसे हम कहते हैं एंटीजन और दूसरा शब्द होता है एंटीबॉडी। समझ लो, एंटीजन कोई भी ऐसी प्रॉब्लम, कोई भी अगर पैथोजन मान लो, पैथोजन मतलब कोई डिजीज कॉजिंग करने वाला एजेंट, मान लो कोई बैक्टीरिया है या कोई वायरस है जो हमारे शरीर के अंदर आता है, वो एक एंटीजन होता है। और अगर बताऊं तो ये भी कोई पैथोजन जो बैक्टीरिया वायरस होता है, ये भी बना प्रोटीन का ही होता है बच्चा। किसका बना होता है? ये प्रोटीन का ही बना होता है। एंटीबॉडी क्या होती है? हमारे शरीर के जो लिम्फोसाइट सेल्स होते हैं, जैसे बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट, पीछे मैंने बात की है, तो वो हमारे बॉडी के एंटीबॉडी बनाते हैं और एंटीबॉडी हमारे शरीर के प्रोटीन्स होते हैं। वो भी, वो भी एंटीबॉडी भी प्रोटीन ही होते हैं, एंटीजन भी प्रोटीन ही होता है, लेकिन एंटीबॉडी वो प्रोटीन होते हैं जो इन एंटीजन को मार देते हैं और हमारे शरीर को इन पैथोजन्स के अगेंस्ट में बचाते हैं, जिंदा रखते हैं। इस तरह से हमें इन्फेक्शंस नहीं होने पाता है। अब जरा समझो, ये, ये वो बैकग्राउंड था, ये वो बैकग्राउंड था जो आपको मुझे समझाना था, ठीक है। जो बच्चे मेरे से पढ़ चुके हैं उनको इसमें समझने में कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, जिन्होंने मेरे से बायोटेक पढ़ा है, ठीक है। अब देखो इस बीमारी को समझने के लिए, अब इस पिक्चर को देखो और आप आसानी से समझ सकते हो दोस्त, बहुत ही आसान चीज़ें हैं, इट्स नॉट अ डिफिकल्ट, बहुत आसानी से आप चीज़ों को समझ सकते हैं। इधर देखो होता क्या है, यहां पर आपको दिखाया गया, कोशिश की गई कि ये कोविड नाइनटीन वायरस है। एवरीबडी फोकस दिया चुपचाप, ठीक है, बिल्कुल इधर दिमाग नहीं।
ठीक है, और शॉर्टकट के लोग बिल्कुल मेरी क्लास छोड़ दें। मैं फिर कह रहा हूं, मैं शॉर्टकट वाला UPSC का टीचर हूं ही नहीं, इसलिए मुझे आप देखो, मुझे फॉलो करने वाले लोग हमेशा कम मिलेंगे, क्योंकि आप जल्दीबाजी में हैं और रवि सर को थोड़ा टाइम लगता है सब्जेक्ट को संभालने में। अब देखो ये कोविड नाइन्टीन वायरस है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन वायरस है। कोविड नाइन्टीन वायरस में क्या है, ये आपको वायरस मिल गया। वायरस के अंदर क्या हो गया बच्चा, यहाँ पर वायरस के अंदर आरएनए न्यूक्लिक एसिड होता है और बाहर उसको मिल गया वायरस का स्पाइक प्रोटीन। इसको पहले किनारे कर दो, ये एक वायरस है कोविड नाइन्टीन वायरस, इसको मैंने किनारे कर दिया। मैंने क्या किया, मैंने एक ऐसा मैसेंजर, मैंने नहीं भाई, जिन लोगों को NOBEL PRIZE दिया गया, ऐसा नहीं हो सकता, उन साइंटिस्ट ने क्या किया, मैसेंजर आरएनए बनाया, ठीक है। मैसेंजर आरएनए क्या, देखो मैसेंजर आरएनए इन्होंने लैब के अंदर बनाया। कहां बनाया, लैब के अंदर इन्होंने मैसेंजर आरएनए बनाया। और ये ऐसा मैसेंजर आरएनए है जो, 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 जो वैक्सीन के फॉर्म में आपको दिया जा रहा है। पता है ये ऐसा मैसेंजर आरएनए है जो मैसेंजर आरएनए, ये मैसेंजर आरएनए सिंथेटिक मैसेंजर आरएनए है। जय भाई आप देखो जैसे डीएनए होता है नेचुरल, वैसे सिंथेटिक आप लैब के अंदर बना सकते हैं। उसी तरह होता है एमआरएनए, नेचुरल एमआरएनए सिंथेटिक भी बना सकते हैं। मैंने बोला जो एमआरएनए जिस तरह का स्पाइक प्रोटीन बनाता है वायरस के अंदर, उस आरएनए को हमने लैब के अंदर बनाया। ध्यान देना, लैब के अंदर बनाया। और वही आरएनए जो स्पाइक प्रोटीन वाला होता है, जो पाया जाता है, उसकी वजह से वायरस के अंदर क्या बनता है, स्पाइक प्रोटीन। और वायरस हमारे शरीर के अंदर कैसे टच करता है, एंटर करता है, स्पाइक प्रोटीन के माध्यम से एस टू रिसेप्टर पर। ये सारी कॉन्सेप्ट आपको समझा चुका हूं, ठीक है, फालतू काम नहीं। इधर देखो, अब इसी वैक्सीन को हमने, हमने बनाकर रख दिया, ठीक है। अब इस वैक्सीन को उठाकर मानव को दे दिया, ह्यूमन को दे दिया। जैसे ही ह्यूमन को देते हैं, एमआरएनए जो होता है वो मानव के शरीर के अंदर एंटर कर जाता है। हमारी बॉडी के हर सेल के अंदर वो एमआरएनए एंटर कर जाता है जो लैब के अंदर बनाया गया है, ठीक है ना। इसको भूल जाओ, एमआरएनए हमने लैब में बनाया इन साइंटिस्ट ने, और ये ऐसा एमआरएनए बनाया जो कि स्पाइक प्रोटीन बनाएगा। तो जब ये आरएनए हमारे शरीर के अंदर जाएगा तो हमारे सेल के बाहर क्या होगा, स्पाइक प्रोटीन बनाने लगेगा। ये देखो हमारे सेल के अंदर मैसेंजर आरएनए एंटर किया, अब हमारे सेल के, हमारे सेल के अंदर ये मैसेंजर आरएनए, ये देखो दो दो है, ये, ये आरएनए समझाने के लिए, अब हमारे सेल पर स्पाइक प्रोटीन बनने लगा। अब आप बोलोगे सर स्पाइक प्रोटीन क्यों बना रहे हैं, रुको तो अभी, स्पाइक प्रोटीन जो होगा, स्पाइक प्रोटीन जो होगा जो कोविड नाइनटीन वायरस का बनने लगा, वो एक एंटीजन है। वो क्या है, वो एक एंटीजन है, वो एक प्रॉब्लम है। सुनो कैसे एंटीबॉडी डेवलप कर रहे हैं वैक्सीन का, है ना, एंटीजन है। अब क्या होगा, हमारा शरीर इस एंटीजन को मारने के लिए क्या करेगा, एंटीबॉडी बनाएगा। ये शरीर का डिफेंस मैकेनिज्म होता है। हमारे शरीर के अंदर हेल्पर टी सेल्स होते हैं, टी एस सेल्स होते हैं, हेल्पर टी सेल्स होते हैं, लिम्फोसाइट्स होते हैं। वो कोई भी एंटीजन आता है उसके अगेंस्ट में एंटीबॉडी बनाता है। तो ये देखो वाई वाई शेप का ये क्या दिख रहा है, एंटीबॉडी बन गया। अब हमारे शरीर में एंटीबॉडी बनकर तैयार है इस एंटीजन के विरुद्ध। समझ में आ गया। अब देखो अगर मान लो कोविड वायरस एंटर किया, ये कोविड वायरस की एंट्री हमारे शरीर में हुई, सारा एंटीबॉडी हमारे ब्लड के अंदर फैला हुआ, आ भाई आ भाई दुश्मन आ जा। अब जैसे ही दुश्मन आएगा जो एंटीबॉडी है वो तुरंत जाएगा और इस सारे के सारे जो स्पाइक प्रोटीन है ना उसको जाके उस वायरस को ही खत्म कर देगा। अब वायरस हमारे सेल के अंदर आकर अटैच कैसे करेगा, एस टू रिसेप्टर से करेगा ही नहीं, और इस तरीके से अब हम बच गए।
नीचे कमेंट जरूर लिखना अगर मैसेंजर ने वैक्सीन ठीक से समझ में आया तो। हमारे शरीर के अंदर डिफेंस मैकेनिज्म होता है, मैंने अभी आपको बोला था, जो भी एंटीजन शरीर के अंदर आता है उसके अगेंस्ट आपके हमारी बॉडी के अंदर क्या बनता है, आपके टी एस हेल्पर टी सेल्स वगैरह क्या बनाते हैं, एंटीबॉडी बनाते हैं। तभी तो कोविड में कई लोगों के अंदर बना लिया, बच गए, कई लोगों के अंदर नहीं बनाया, कोविड हो गया। वो सारी चीज उसी को तो हम प्रतिरोधकता कहते हैं, इम्यूनिटी कहते हैं। बच्चा ये है पूरा का पूरा मैसेंजर है, बहुत ही खूबसूरत पिक्चर है और इससे बेहतरीन पिक्चर मुझे नहीं लगता कहीं और मिलेगा मुझे समझाने के लिए। इससे आप बेहतरीन तरीके से समझ चुके हैं, सारे स्टेप भी हैं, one two three four five six आपको समझ में आ चुका है। ये सारे के सारे इम्यूनिटी प्रोटीन आपके, और मैं तो कहता हूँ एक दो बार वीडियो फिर से सुन लेना इस लेक्चर को अगर आपको एमआरएनए वैक्सीन दोबारा फिर से समझना, लेकिन हाँ पहले एक बार बैकग्राउंड को देख लेना।